पिछले एक साल से एक तथा कतित शराग घोटाले की जाच एडी और सीबियाई के द्वारा की जा रही है एक मन गढ़ंत घोटाला एक कालपनिक घोटाला जो घोटाला हुआ ने उसकी जाच चल रही है जाच पे जाच चल रही है फिर जाच चल रही है फिर जाच पे जाच चल रही है एक साल से और बार बार एडी अपनी स्टेटमेंट चेंज करती है कभी कहती है सौ करोन का घोटाला हो गया कभी कहती है हजार करोन का घोटाला हो गया मैंने कई बार प्रेस कॉन्फरेंस करके ED के चेहरे को बेनकाब करने का ताम आपके सामने किया है मैंने बताया कि किस तरीके से चंदन रेड़ी के कान के परदे फारके उसको मार पीट करके उसका स्टेटमेंट लिया गया मैंने बताया कि कैसे एक व्यक्ति को धमकाया गया कि तुम्हारी बेटी कॉलेज कैसे जाएगी हम देखेंगे मैंने पहले भी बताया कि कैसे ED ने जूंटा बेबुनियाद आरोप लगा के सारे फोन अपने पास रखके ये कहा कि मनिस्स सौधिया ने फोन तोड़ दिया फोन तोड़ दिया मैंने आपको ये भी बताया कि किस तरीके से जूंटा बेबुनियाद आरोप लगा के मेरा नाम चार सीट में सामिल करने का काम ED ने किया और जब मैंने ED को नोटिस दिया तो बुले साब गलती हो गई लिखना था राहूल सिंग लिख दिया संजे सिंग इसका मतलब वो तमाम घटनाएं जो थी वो पूरी तरीके से सच थी ये बात साबित होती है कल की घटना से कल जो कुछ हुआ उसने पूरे हिंदुस्तान को पूरे देश के लोगों को हैरान करके रख दिया नरेंद्र मोदी जी की सबसे प्रियसंस था ED जिसको अपने साथ लेके हाथ में हाथ मिलाके मोदी जी कहते है ये ED है इसके जरीए हम ब्रस्टा चार खतम करेंगे ये ED है इसके जरीए ब्रस्टा चार खतम करेंगे वो ED Extortion Department बन गई है Extortion Department ED ED नहीं है ED Extortion Department है ED धनुका ही का Department है और ये बात मैं नहीं कह रहा हूँ ये बात CBI कह रही है ED का Assistant Director पांच करोण रुपए की रिश्वत लेते हुए पकड़ा गया साथ लोगों के साथ साथ लोगों के साथ पांच करोण की रिश्वत किस मामले में दिल्ली शराब के तथा कतित घोटाले के मामले में एक आरोपी को बचाने के नाम पे पाँच करोड रुपए की रिश्वत एक आरोपी के बाप से ली गई अमन्दीब धल के बाप से ली गई ये एक स्टॉर्सन डिपार्टमेंट के हकीकत है यही कर रहा है एडी पिछले एक साल से इस घोटाले की जाँच के नाम पर इस तथा कतित घोटाले की जाँच के नाम पर कभी मनीश से सौधिया को गिरिफ्तार किया जाता है कभी किसी को गिरिफ्तार करके जेल में डाला जाता है और हर दिन जूटी खबरे कभी का फोन तोर दिया कभी का 54 करोण की संपत्ती बरामाद हुई कभी ये स्टोरी कभी वो स्टोरी और पूरे देश में ये सिलसिला मोदी जी के आने के बाद चला रखाए डी ने पिछले नौ वर्सों में तीन हजार केसेज डी ने तीन हजार छापे मारी डी ने की और मात्र 23 लोगों पर आरोप सिद्ध कर पाए 0.5% का कण्विक्शन रेट है ये एडी किसलिए बना है भाई नरेंदर मोदी जी आपने एक स्टॉर्सन डिपार्ट्मेंट किसलिए बना रखा है महरास्तर में विधायत तोडने के लिए करनाटक में विधायत तोडने के लिए मध्य प्रदेश में विधायक तोलने के लिए गोवा में विधायक तोलने के लिए उत्राहंड में विधायक तोलने के लिए अरुनाचल में विधायक तोलने के लिए डिल्ली में विधायक तोलने के लिए पंजाब में विधायक तोलने के लिए पूरे देश में बिधायकों को तोड़ने के लिए एक्स्टॉर्शन डिपार्ट्मेंट ये बना रखा है इनको गुंडागर्दी का लाइसेंस दे रखा है आपने जाओ जारखंड में गुंडागर्दी करो जाओ बिहार में गुंडागर्दी करो जाओ बंगाल में गुंडागर्दी करो जाओ पंजाब में गुंडागर्दी करो महारास्टरा में गुंडागर्दी करो करनाटक में गुंडागर्दी करो दिल्ली के अंदर जा जाके रोज गुंडागर्दी करो ये गुंडागर्दी का डिपार्टमेंट मरा रखा है आपने मैं तो माननी सरवोच न्यायले से निवेदन करना चाहता हूँ कि इस ED डिपार्टमेंट को बंद किया जाए इसकी कोई आवशक्ता नहीं है ये सिफ भारती जनता पार्टी के गुंडागर्दी का फ्रंटल है इसके लावा कुछ नहीं ये गुंडागर्दी का विंग है ये एक्स्टॉर्शन विंग है भारती जनता पार्टी का ये एक्स्टॉर्शन डिपार्टमेंट है ED पैसे वस ओल रहा हूँ गोटाले की जाच में गोटाला गोटाले की जाच में गोटाला केरे साब हम गोटाले की जाच कर रहे हैं उसके नाम पे रिश्वत खा रहे हैं अच्छा ये ED के अधिकारी करें क्या वो देख रहे हैं मोदी जी हमसे विधायक पकड़वाते हैं महारास्ट्रा में, उनको धमकवाते हैं, उनके उपर केस करवाते हैं, फिर उनको दे देते हैं 50 खोका, विधायकों को तो मिलता है 50 खोका, वो चले जाते हैं सरकार के साथ सामिल हो जाते हैं, अई एडी के अधिकारी बेचारे एक भी खोखा नहीं पाते तो भारती खोखा पार्टी ने खोखा अधिकारी तयार किया बोले खोखा खोखा तुम भी करो जैसे वहाँ पे खोखा हम कर रहे हैं यहाँ पे खोखा तुम करो तो पांच खोखा का मामला है यह पांच खोखा कि इसने लिया है एडी के आसिस्टेंट डिरेक्टर ने दिल्ली के तथा कतित शराब घोटाले के मामले में जो एक कालपनिक मनगरंद घोटाला है उसमें एक आरूपी को बचाने के नाम पर पांच करोर रुपए की पांच खोका की रिश्वत ली और मेरा सीधा रूप है कि ये एक्स्टार्शन डिपार्टमेंट जो पैसे की वसूली करता है इसका हिस्सा भारती जनता पार्टी के नेताओं को भी पहुंसता है इसकी भी जाच होनी चाहिए और ये क्या पांच करोर रुपए अकेले ये असिस्टेंट डिरेक्टर खा रहा था ये पैसा किसको किसको गया इडी के किन किन अधिकारियों का इसमें हिस्सा है इसकी पूरी जाच होनी चाहिए और वो सारे के सारे अधिकारी जेल के अंदर होने चाहिए मैं तो कह रहा हूँ इडी डिपार्टमेंट जो एक गुंडागर्दी का विंग बनाया है भारती तुरंत और तत्काल रोक लगनी चाहिए ये डिपार्टमेंट बंध होना चाहिए ये खतरनाक डिपार्टमेंट देश के अंदर पैदा हो गया है जिनको सरकारी लाइसेंसे गुंडागर्दी करने का जिनको सरकारी लाइसेंसे एक्स्टॉर्शन करने का ये तो एक मामला लगातार यही एक साल से चल रहा है एक साल से यही सिलसिला कभी कहते हैं सौ करोन का घोटाला अब कहरें चवालिस करोन का घोटाला हर जगा पूछा जारा भाई मनी ट्रेल बताओ कहां कहां पैसा पकड़ा गया क्या पकड़ा गया कुस्तों बताओ मनी सिसो दिया के गाउं पे चापे मारी दफ्तर पे चापे मारी बैंक का लॉकर चेक किया सरकारी घर चेक किया कई कुछ नहीं निकला लेकिन बस बोले जा रहे हैं तो पकलते हैं जेल में डालते हैं फिर उनको क फिर उससे जो मन चाहा होता है स्टेट्मेंट लिखवाते हैं ये पूरी की पूरी तथा कतिस शराब घोटाले की जाज को कूडे दान में डाल देना चाहिए और जितने भी ED के अधिकारी है ये एक्स्टार्सन डिपार्टमेंट के जितने अधिकारी हैं जो धनुगाही का काम कर रहे हैं इनको सब को पकड़के जेल में डालना चाहिए ये बहुत ही शर्म की बात है कि नरेंद्र मोदी जी ने एक ऐसी संस्था इस देश के अंदर बना दी जो पूरे देश में विधायकों को तोलने का, खरीदने का, एक्स्टार्सन करने का, रिश्वत खोरी करने का, भरस्टाचार करने का काम कर रही है और मैं फिर से मानी सरवोच्चे नियायले से ये अपील करूंगा कि इस पूरी घटना का संग्यान ले और ये विभाग जो पूरे देश में, अकेले दिल्ली का मामला नहीं मैंने आपको बताया, जारखंडों, बंगालों, करना, टकों, मद्ध्रदेशों, पूरे देश में हाँ बस एक ही चीज है, जो भरस्टाचारी मोदी वासिंग पाउडर से धुल गया, उस पे कारवाई नहीं होगी हेमंत विश्व सर्मा पे कारवाई नहीं होगी, सुवेंदू अधिकारी पे कारवाई नहीं होगी, मुकुल राय पे कारवाई नहीं होगी, अजीत पवार पे कारवाई नहीं होगी, छागन बुजबल पे कारवाई नहीं होगी, हासन मुश्रिप पे कारवाई नहीं होगी जो मोदी वॉसिंग पाउडर से नहा लेगा चाए वो यदुरप्पा हो या रेड़ी ब्रदर्स उस पे कारवाई नहीं होगी उस पे कारवाई नहीं होगी तो ऐसा डिपार्टमेंट जो बना ही सिर्फ खुले तोर पे खुली आखों से पुरे देश को दिख रहा है कि बना ह सिर्फ एक्स्टॉर्शन के लिए है बना है सिर्फ धंकी देने के लिए बना है सिर्फ खोका खोका करने के लिए बना है सिर्फ गुंडागर्दी करने के लिए तो इस डिपार्टमेंट को बंद कर देना चाहिए टैक्सपेयर के पैसे से इनको तंखा दी जाती है यही करने के लिए हैं तो मुझे इतनी बात कहने थी आपका कोई प्रस्न हो तो आप पूछ सकते हैं देखे ये कोई छोटी चीज तो है नहीं ना ये छुपी है सारे मीडिया में चल रहा है असिस्टेंट डिरेक्टर एडी का कोई छोटा अधिकारी नहीं होता वो गिरिफतार हुआ है उसके साथ एक UDC गिरिफतार हुआ है उसके साथ पांच लोग और गिरिफतार हुए हैं और आप देखते हैं ना नोट की गड़्डी बना के लिखा रहता है ED आपको पता है कितना पैसर पकड़ा इन लोगों ने दो करोण 14 लाख रुपए कैस और एक करोण 90 लाख रुपए की ज्वैलरी पकड़ी है जो इस पूरे मामले में शामिल था अब बताएं कहीं आपनों को खबर पता चली किसी को कानो कान पता चला 14 रुपए जिस मनीश सौधिया के घर से बरामद नहीं हुआ उसको बदनाम करते हैं और इनका खुद का अधिकारी जिस रिश्वत खोरी के कान में शामिल है उसके अहां से उसके उससे जुड़े हुए लोगों से 2 करोण 14 लाख रुपए का कैस और 1 करोण 90 लाख की ज्वैलर चल रही है अखबारों में भी खबरे आई है और मानी सर्वोच नियाले भी इस घटना का संग्यान जरूर लेगा जब एडी एक एक स्टॉर्शन डिपार्टमेंट के रूप में तब्दील हो चुका है तो इसका संग्यान तो निश्चित रूप से मानी सर्वोच नियाले को भी लेना चाहिए मैं ऐसी अपील करता हूँ एक साल से यह जात चल देए आपने कभी नहीं सुना होगा एक साल से जात चल रही है और एक जीरो भी मतलब कहीं भी कोई तथ्यास तक कोई प्रमान नहीं दे पाई इस पूरे मांबेंट क्या कर रहे हैं मैंने जैसे आपको बताया कोई ब्यापारी है उसको उठा लिया मारा पीटा जो मंचाह बयान लिखाया और उससे पैसे लेके उसकी जमानत करा दी जा वेटा बाहर यही कर रहे हैं तो इसलिए पहले दिन से हम लोग बताएं बहुत सारी चीजे मैंने एडी के बारे में अलग-अलग समय पर प्रिसकाउन दे यह ब्लैक मेलिंग का डिपार्टमेंट है बाई ब्लैक मेलिंग करते हैं आप देखिए मेरा नाम चार सीट में इन्होंने कोई और व्यापारी होता कोई होता उसको पकड़के ले जाके मारते पीटते वसूली करते मैंने खुद इनको नोटीस बेजा तो कहले के निनी साब गलती हो गई लिखना था राहुल सिंग लिख दिया संजे सिंग मैंने का नीरो मोधी की जगा नरेंदर मोधी लिख दो ग पता चला मोधिया जी कुछ दिरिफ्तार करने पहुंच जाओगे तुम लोग सेवेनार सियार अब तो लोग कल्यार भवन मार्क क्या हो गया है जी कुछ पूछ नहीं दिया देखे बहुत सारे विश्यों पे चर्चा हो गई मनीपूर का मामला है मेवाद का मामला है और जिस तरीके से पार्लेमेंट को हाईजैक करने की कोशिस की जा रही है वो मामला है और एडी के दुर्वियोग का तो एक नहीं अनेक मामला सामने आया है सबके खिलाफ और मैं तो कह रहा हूँ कि भाई यह कौन सी एडी है जिसका नजरिया अजीत पवार के बारे में उस दिन ततकाल बदल जाता है जिस दिन वो बीजीपी में शामिल हो जाते हैं यह कौन सी एडी है कि जो भी मोधी वासिंग पौडर से नहला दिया जाता है उस द्धन उगाही कर रहा है सारे विश्यों पर चर्चा होगी इस पर भी बातचीत करेंगा बोगो सारे विश्यपे चर्चोब मुद्दे बैंगलोर की मीटिंग में रह गए थे और पटना की मीटिंग में उससे आगे की बातचीत होगी अभी तो इंडिया गडवंदन का नाम पिछली मीटिंग में तैं हुआ था और इसके बाद अब जो मीटिंग हो रही मुंबई में उस किया इस बारे में सोची आप किसके नाम का समर्थन करते हैं या क्या वो पार्टी के रास्टी अद्यक्ष केजडिवाल जी तैं करेंगा और जब चर्चा के दौरान बात आएगी कि कौन-कौन से लोग रास्टी सर्योजक के लिए किन-किन लोगों का नाम है उसके बाद के किसका बयान है देखे ऐसा है कि भारती जनता पार्टी का काम करने का जो तरीका है उसको लेकर ये शंका लोगों के दिमाग में है और जायद शंका है जैसे दिल्ली के अंदर बी-जे-पी ने चुनाओ के पहले दंगा कराने का भर्सक प्रयास किया और ठीक चुनाओ के बाद आपने देखा कि यहां पे दंगे हुए हर्याना में सब कुछ खटर साहब की जानकारी में था वहां की सरकार के जानकारी में था कितनाओ की इस्तिती है लेकिन वहां पर जानबूच के प्रसासन ने ढिलाई की और फसाद हुए दंगे हुए जो हरियाना कभी भी सामप्रदाइक दंगों की चपेट में नहीं रहा वो चपेट में आया भादपा के राज में मनिपूर देखे तो ये दंगों और फसाद के जरिये चुनाओ जीतने का प्रयास करते हैं ये कोई नई चीद बीजेपी के बारे में नहीं है इनके पास काम तो कुछ है नहीं बेरोजगारी पे सवाल करोगे कोई जवाब नहीं काला धन पे सवाल करोगे कोई जवाब नहीं किसान का फसल दोगुना करने पे सवाल पूछोगे कोई जवाब नहीं महंगाई कम करने पे सवाल पूछोगे कोई जवाब नहीं तो जो जिस party ने कोई काम नहीं किया, 2% देस के education का budget है. 2% देस के health का budget है. जिस party ने कोई काम नहीं किया, वो दंगे फसाद करा की चुनाओ जीतना चाहेगी. तो उसके आधार पर कोई शंका, शंका, संजरावज जी ने वेक्ट की होगी. अरे बई मैं सिर्फ आपको इतना ही कह सकता हूँ कि जो भी मीटिंग के अंदर चर्चा होगी दो दिनों की मीटिंग है 31 और 1 की उसके बाद सारे गड़बंदन के दल बैठ कर उनके नेता प्रेस कॉंट्रेंस करके एक एक चीज की जानकारी मीडिया को देते हैं तो कुछ भी छुपाने का या कुछ भी पहले बताने का कोई मतलब नहीं है तो इसलिए मीटिंग होने दीजिए मीटिंग में जो चीजें तैं होंगी आपके सामने आ जाएगा अच्छा चुनाओ कैसे लड़ा जाएगा चुनाओ निश्चित रूप से अगर 26 दल एक साथ मिलके लड़ रहे हैं तो उसमें कौन कहां से लड़ेगा यह तो तैं होगा यह तो उसमें कोई अपने पार्टी खेंडल से उन्होंने कुछ 0 और किसी से बाद चीज़ परिवार है यह जो इंडिया का परिवार है यह दीरे दीरे आगे और बढ़ेगा ही बढ़ेगा यह तो आप ही लोग चला रहे मीडिया में जब वहां पर जाएंगे पता चलेगा हम लोग भी देखेंगे कि हाँ अब उसके पहले ही कोई लोगो आप लोगों ने जारी किया वही देख रहा हूं ट्विटर पर मैंने मैंन जाना चाहिए आमादी पार्टी के राइस पर क्या होगी देखे जहां 26 दल है हर पार्टी के नेता कुछ न कुछ statement देंगे कोई न कोई बयान देंगे लेकिन जब कोई किसी भी गड़बंदन में आप होते हैं उसमें कोई फैसला सामोहिक तौर पिते होता है तो सामोहिक रूप से जब सारे लोग वहां बैठेंगे जिन नामों पर प्रस्ताव आएगा हमारे नेता अर्विन केजरिवाल जी उसकर अपनी राय देंगे